सल्मान खान की फिल्म किक का भी सीक्वल आने की तयारी में है। साल 2014 में इस फिल्म में सल्मान और जेकलिन फर्नांडिस की जोड़ी नजर आई थी। फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर बढ़ या प्रदर्शन किया था। साजिद नाडियाडवाला के निर्देशन में बनी इस फ प्रोजेक्ट को लेकर इसकदर व्यस्त हैं कि वे इस साल के की शूटिंग शुरू नहीं कर सकते। खबर है कि फिल्म की स्क्रिप्ट बनकर तयार है। और सल्मान खान भी इसके लिए पूरी तरह तयार हैं। सल्मान तो इस फिल्म का एक एहम हिस्सा होंगे ही, बाकी अन्य कास्ट में फिर बदल मुंकिन है। सल्मान खान इन दिनों ट्यूबलायट और टाइगर जिंदा है और साजिद नाडियारवाल अपनी तीन फिल्में रंगून बागी दो और जुर्वा दो की शूटिंग को खत्म करने में व्यस्त हैं। इसलिए उन्होंने अगले साल साथ काम करने का फैसला लिया है। दोस्तों आप कौन सा मूवी का वेट कर रहे हैं नीचे कॉमेंट किजिए। दोस्तों आगे की अपतेत के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए। थैंक्स फॉर वाचिंग।